Hello guys, welcome to Pepcoding. आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कैसे एक Array का सबसेट्स हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं। तो समझते हैं, हमारा क्वेश्चन ये है, हमें इनपुट में एक Array दिया गया है। Array कुछ ऐसा है, टेन, ट्वेंटी और थर्टी, ये हमारा Array है ऑफ साइज थ्री। तो हमें क्या करना है, हमें इनके सबसेट्स प्रिंट कराने हैं। तो सबसेट्स में क्या होता है भाई, जहाँ पे वैल्यूज़ है वो तो ठीक है, लेकिन जहाँ पे जैसे मैंने ये ये वाला पकड़ा हुआ है, तो जहाँ पे वैल्यूज़ नहीं देना है वहाँ पे हमें डैश प्रिंट करना है और दो पोजीशंस के बीच में हमें एक टैब जितना टैब जितना स्पेस प्रिंट करना है। ओके, तो ये हमारा आउटपुट फॉर्मेट रहने वाला है। तो जल्दी से समझते हैं इसे कैसे किया जा सकता है। तो करो इरेज, चलते हैं हम लोग वाइट बोर्ड पे और समझते हैं। तो हमारा Array क्या है भाई, हमारा Array है टेन, ट्वेंटी और थर्टी। इसका साइज़ क्या है, साइज़ है थ्री। तो सबसे पहला चीज़ है जो हमें चाहिए वो है टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स। इस Array के लिए टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स क्या हो सकता है, तो टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स का सिंपल फार्मूला होता है two to the power size. तो टू टू द पावर थ्री से क्या मिला हमें, एट। तो टोटल कितना सबसेट होने वाला है यहाँ पे, एट। ये तो हो गया क्लियर। अब देखते हैं वो एट सबसेट्स कौन कौन है। तो पहला जो सबसेट होगा वो होगा डैश डैश डैश, तीनों ब्लैंक। दूसरा ये हो सकता है कि और देखते हैं क्या हो सकता है, ये भी हो सकता है, एक और देखते हैं, ये सही है। चलो एक एक करके सारा देख लिया जाए। ये हो गया और ये हो सकता है, चलो ये मिल गया। एक लास्ट जिसमें सारा प्लेस फिल होगा। चलो जल्दी से इसे हम क्या करने वाला है वाला हूँ मैं इसे नंबर्स दे देता हूँ। ये पहला हो गया सबसेट, ये दूसरा, ये zero one second third fourth fifth six seven. तो ऑफकोर्स टोटल एट होना चाहिए था, एट हो रहा है। अब मैं यहाँ पे एक छोटा सा चीज़ करने वाला हूँ, एक कंपैरिजन क्रिएट करने वाला हूँ इस चीज़ के बीच में। ये आप आठ सबसेट्स देख रहे हो, मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ भाई, हर एक के लिए बाइनरी, हर एक जो यहाँ से आप जीरो से सेवन तक देख रहे हो ना, सबका बाइनरी फॉर्मेट मंगवाने वाला हूँ। जीरो का बाइनरी फॉर्म क्या होता है, जीरो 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 ना, तो उसी तरह से वन के लिए क्या होगा, जीरो जीरो वन, परफेक्ट। इसके लिए जीरो वन जीरो, थ्री के लिए क्या होने वाला है, जीरो वन वन, फोर के लिए वन जीरो जीरो, फाइव के लिए वन जीरो वन, सिक्स के लिए one one zero, and the lastly for seven it is वन वन वन। मैं यहाँ पे बेसिकली ये दिखाना चाह रहा हूँ आप लोगों को कि ये देखो, जहाँ पे ज़ीरो आया है ना वहाँ पे तो डैश प्रिंट हुआ है, वहाँ पे तो डैश प्रिंट हुआ है, लेकिन जहाँ पे वन आया है, वन आने के केस में हम मैंने क्या देखा, मैंने ये देखा कि वन इस वाले सबसेट, इस वाले फॉर्मेट को समझो, वन किस इंडेक्स पे आया है, सेकंड इंडेक्स पे आया है। तो मैं ओरिजिनल Array के, ओरिजिनल Array के सेकंड इंडेक्स पे जो वैल्यू है ना वो यहाँ पे डाल दिया, राइट। तो क्या हो रहा है, जहाँ पे वन आया है ओरिजिनल Array के उसी इंडेक्स का वैल्यू यहाँ पे डाला जा रहा है। एक और देखते हैं, ये वाला देखते हैं, ज़ीरो है तो डैश। अब देखो ये वन किस इंडेक्स पे है, फर्स्ट इंडेक्स पे है, तो फर्स्ट इंडेक्स पे क्या है भाई, यहाँ पे ट्वेंटी है, तो मैंने यहाँ पे ट्वेंटी, ट्वेंटी डाल दिया। अब ये वाले को देखो, ये वन किस इंडेक्स पे है, सेकंड, तो सेकंड पे क्या है यहाँ थर्टी, मैंने थर्टी डाल दिया। तो सिंपल सा कहानी है। क्या करने वाला हूँ मैं, एक फोर लूप में, फोर लूप में जीरो से लेके टोटल नंबर ऑफ सबसेट तक एक बार में एक एक करके डिजिट मंगाने वाला हूँ, ठीक है। और हर एक के लिए बाइनरी फॉर्मेट आएगा मेरा, एक फंक्शन बना लूँगा बाइनरी फॉर्मेट में कन्वर्ट करने के लिए, डेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट करने के लिए, और जो मुझे बाइनरी फॉर्मेट मिलेगा ना उसके हेल्प से मैं अपना सबसेट प्रिंट करता चला जाऊँगा। तो ऑल क्लियर। तो चलो हम लोग थोड़ा सा काम स्टार्ट करते हैं। तो इसे कर लिया जाए फुल स्क्रीन पे, परफेक्ट। तो हमें सबसे पहले क्या चाहिए भाई, हमें चाहिए साइज, साइज अपने लिस्ट का कैसे निकलता है वो, लेंथ ऑफ लिस्ट, परफेक्ट। अब चाहिए हमें टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स, वो कैसे मिलेगा, two to the power N से। ये भी हो गया कंप्लीट। फोर लूप चलाया जाए, फोर आई इन रेंज, कहाँ से कहाँ तक जाना है भाई, जीरो से लेके टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स तक। हर बार हमें टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स तक एक एक डिजिट मंगवाने हैं, ओके। और फिर उन डिजिट्स के साथ क्या करना है, एक लिस्ट बनाओ, लिस्ट वन नाम का वेरिएबल, और एक function decimal to binary, binary, और इसको कर दो पास आई और कर दो इसको पास एन। ये पता है क्या करके देगा हमें, ये जो फंक्शन है ना डेसिमल टू बाइनरी, मैंने इसे मान लो आई का वैल्यू पास किया, आई का जब वैल्यू पास किया तो ये मुझे उसका डेसिमल फॉर्मेट देने वाला है, कितने डिजिट्स में, अप टू एन डिजिट्स में। मतलब अगर मैंने यहाँ पे थ्री पास किया, जैसे मेरे पास तीन साइज का Array था और मैंने इसे टू पास कर दिया, तो ये मुझे जीरो वन जीरो पास करके देगा। तो ये चलने वाला है भाई। तो अब मैं ये एजम्पशन कर रहा हूँ, एजम्पशन में ले रहा हूँ कि जो लिस्ट वन है ना, इसमें मुझे बाइनरी फॉर्मेट मिल गया इस पार्टिकुलर आई के लिए। तो अब कैसे क्या किया जाए, मिल तो गया है, अब सबसेट प्रिंट करना है। तो प्रिंट सबसेट, कैसे करेंगे भाई? तो हम लोग ये लिस्ट वन दिख रहा है ना, इस पे आइटरेट करने वाले हैं फॉर जे इन रेंज। इसका साइज क्या होगा लिस्ट वन का, एन जितना ना, बिल्कुल। तो अब यहाँ पे दो चीज़ होने वाला, अगर जीरो हुआ, ऐसा लिख देता हूँ मैं, एब्सेंट, लाइक वहाँ पे जीरो है पड़ा हुआ है। जब जीरो पड़ा हुआ होगा तो क्या करना है हमें, हमें डैश प्रिंट करना है, राइट। तो लिख दिया जाए, प्रिंट कर दो भाई, क्या कर दो, प्रिंट, प्रिंट कर दो डैश तुम, और साथ ही साथ स्लैश टैब जितना स्पेस प्रिंट कर दो। और दूसरी चीज़, हमें लाइन नहीं चेंज करना, तो इसके लिए मैं एंड डबल कोट डाल दे रहा हूँ। ओके, यहाँ पे मैंने ये चेक ही नहीं किया, ये चेक तो लगाया ही नहीं मैंने कि इफ लिस्ट ऑफ वन के जे पे अगर जीरो रहा, राइट, जीरो रहेगा तो क्या करना है हमें, हमें प्रिंट कर देना है डैश और टैब जितना स्पेस। अब दूसरा क्या होने वाला है भाई, प्रेजेंट, मतलब वहाँ पे वन है, ठीक है, वन है वहाँ पे, तो वन है तो क्या करेंगे, अगर वन होता है तो हमें क्या करना है, हमें ओरिजिनल एरे के उसी इंडेक्स पे जाना है। जैसे मान लो यहाँ पे हमें जे इंडेक्स के लिए मैं देख रहा हूँ ना, लिस्ट वन के जे इंडेक्स के लिए देख रहा हूँ ना, तो मैं क्या करूँगा, ओरिजिनल एरे के, ओरिजिनल एरे के, मेरा ओरिजिनल एरे क्या है, लिस्ट्स, ओके, इसके जेथ इंडेक्स पे जो पड़ा होगा ना मैं उससे प्रिंट कर दूंगा, साथ ही साथ एक स्लैश टैब जितना स्पेस, और लाइन चेंज करना है क्या मुझे, नहीं करना, क्योंकि ये सब सब ये वाला जो देख रहे हो फॉर लूप, ये एक सबसेट को प्रिंट करने के लिए किया जा रहा है। तो एक सबसेट हो गया मेरा भैया प्रिंट। अब मैं क्या करने वाला हूँ, मैं करने वाला हूँ लाइन चेंज। अब यहाँ पे मैंने एक फंक्शन यूज किया है डेसिमल टू बाइनरी। अब समझते हैं कि एक डेसिमल नंबर का बाइनरी कैसे पता किया जाए। तो यहाँ पे डेसिमल टू बाइनरी फंक्शन बना लो और उसको पास कर दो, क्या भाई, उसको पास कर दो डिजिट जो ये आई से पास होगा, और एन मतलब लेंथ, कितने लेंथ में चाहिए। ओके, अब देखते हैं ज़रा एक चीज़, वो ये है कि मान लो मेरे पे फाइव है, ठीक है, और फाइव का मुझे डेसिमल चाहिए, तो five as a decimal number है, इसका मुझे बाइनरी फॉर्मेट चाहिए, राइट। तो मैं क्या करूँगा, टू से डिवाइड करूँगा इसे, यही करते हैं ना भाई, टू टू ज़ा फोर, डेसिम रिमाइंडर जो होता है इधर लिखते हैं, फिर टू से डिवाइड करो जीरो, सॉरी वन और रिमाइंडर इधर लिखते हैं। फिर टू से डिवाइड करो, क्या मिला, जीरो और रिमाइंडर वन। इस डायरेक्शन से ऐसे उल्टा डायरेक्शन में जो होता है प्रिंट कर देते हैं वन जीरो वन, तो ये जो वन है वो यहाँ पे है, फिर ये जीरो, फिर ये वन। ओके, तो मुझे ये एक लिस्ट में भर के रिटर्न करा देना है। तो मैं क्या करूँगा, एक लिस्ट, लिस्ट नाम का वेरिएबल बना लूँगा, ठीक है, और मैं इसमें एक फंक्शन यूज़ करने वाला हूँ, लिस्ट डॉट इंसर्ट। इससे क्या होगा भाई, ये करने वाला हूँ जीरोथ इंडेक्स पे जो भी रिमाइंडर मिलेगा ना उसको जीरोथ इंडेक्स पे पुश करने वाला हूँ हर बार। अब देखो इससे फ़ायदा क्या होगा, जब मुझे पहली बार वन मिला, ये मेरा लिस्ट है, तो मैंने क्या किया, जीरोथ इंडेक्स पे पुश कर दिया वन। जब मुझे दूसरी बार जीरो मिला तो मैं क्या किया, मैंने फिर से जीरोथ इंडेक्स पे ही से पुश किया, तो क्या हुआ, जीरोथ इंडेक्स पे तो ये जीरो चला गया और ये वन जो है ना इंसर्ट करने की वजह से ये आगे की ओर बढ़ गया। फिर मैंने वन को, ये वाले वन को इंसर्ट किया जीरोथ इंडेक्स पे, तो ये दोनों जो है ना फिर आगे बढ़, बढ़ जाएगा और ये वन यहाँ पे आ जाएगा। और क्या मैं यही नहीं चाह रहा, बिल्कुल यही चाह रहा हूँ। तो मैं ये जल्दी से इसे इम्प्लीमेंट करता हूँ कोड में अपने, इरेज कर दिया जाए। हम्म, तो सबसे पहला काम क्या है हमारा, एक लिस्ट बनाइए। चलो लिस्ट बना लिया मैंने। वाइल लूप में कब तक चलना है भाई, कितने साइज का, लेंथ जितने साइज का चाहिए। तो जब तक मेरा लेंथ, जब तक मेरा लेंथ जीरो से बड़ा है तब तक ये वाइल लूप चलेगा। तो सबसे पहले निकालो रिमाइंडर। कैसे निकालोगे, जो डिजिट है ना उसको मॉड्यूलो करो टू से, हो गया, वेरी नाइस। अब जो डिजिट है उसको डिवाइड भी तो कर दोगे, तो digit equals to digit divide by divided by two. Okay, ये हो गया। अब तुम्हारा काम क्या है, लिस्ट में इंसर्ट कर दो इसे, किस इंडेक्स पे, जीरोथ इंडेक्स पे। जो रिमाइंडर है उसे जीरोथ इंडेक्स पे इंसर्ट करो। और अब एक लेंथ फिल हो चुका है तो लेंथ को माइनस करना मत भूलना। डन, यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस दे दिया था मैंने। चलो ये भी क्लियर हो गया। अब क्या करोगे भाई, रिटर्न कर दोगे लिस्ट को। फाइनली ये हो गया। अब इसे मैं रन करने वाला हूँ और यहाँ इसके आगे कुछ और भी कहानी है तो धीरे धीरे अभी समझ आएगा। तो चलो इसे रन करके देखते हैं क्या आ रहा है आउटपुट। हम्म, एक आ गया यहाँ पे एरर्स आ गया है, चलो कोई नहीं, इसे देखते हैं। ओके, तो यहाँ पे एरर आ गया है। ओके, मैंने यहाँ पे जे लिख दिया है, तो चलो इसे सही करते हैं। ये करो एन, चलो अब रन करते हैं।
ओके, तो यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाह रहा हूँ। आउटपुट जो है बिल्कुल आपको सेम ही लग रहा होगा, ज़रा ध्यान से देखो, आउटपुट बिल्कुल सेम लग रहा होगा। मैं धीरे धीरे स्क्रॉल स्क्रॉल करते जा रहा हूँ इसे अप की ओर, अब देखते जाना आउटपुट आपको बिल्कुल सेम लगेगा, एकदम लगेगा सेम है। लेकिन पता है इसमें प्रॉब्लम क्या है, मैं आपको दिखाता हूँ। हमें दो पोजीशंस के बीच में एक टैब जितना स्पेस छोड़ना था, लेकिन क्या हो रहा है यहाँ पे टैब से ज़्यादा स्पेस छूट रहा है। पता है कैसे? देखो मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ अंडर स्कोर, ठीक है, और मैं फिर इसे रन कर रहा हूँ। अब देखो ये जो थर्टी, यहाँ पे मैं जो अंडर स्कोर डाला, आपको तो ऐसा लग रहा होगा ये लिस्ट है और ये भाई टैब है, तो यहाँ पे तो स्पेस छूटना नहीं था, लेकिन यहाँ देखो एक एक्स्ट्रा स्पेस छूटा पड़ा है। सी, मैं यही दिखाना चाह रहा था। तो इसको कवर अप करने के लिए मैं क्या करने वाला हूँ, एक फॉर्मेटिंग यूज़ करने वाला हूँ। फॉर्मेटिंग का क्या सीन है कि यहाँ पे आप, अरे ये जो वैल्यू वाला पार्ट है ना, लिस्ट ऑफ जे, जिसको आपको प्रिंट करना है, इसको डालो कर्ली ब्रेसेस के अंदर और यहाँ डालो एफ, इससे हो जाएगा फॉर्मेट आपका सारा चीज। और जितना स्पेस छोड़ना है स्लैश टी वो डाल दो यहाँ पे और कर दो रन। तो देखो यार ये रन तो कर गया। अब चलो इसे जल्दी से सबमिट करके और देख लेते हैं। तो बिल्कुल सही है, सारा टेस्ट केस के लिए रन कर रहा है। होप आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.